सहरन पूर पुलिस और पंजाब पुलिस ने सयुक्त ओपरेशन चला कर अफरन करताओं से मुटबेड के बार्थ पटियाला से अफरन कर लाए गए उध्योकपती को सकुशल आजाद कराया है बदमाशों के साथ हुई मुटबेड में दोनों और से कई राउंड फाइरिंग चलने के बार्थ पुलिस ने तीन अफरन करताओं को गिरफतार कर लिया पाँच दिन पूर पटियाला के एक करोड रुपे फिरोती वसूले के लिए अफरन किये गए बिल्डर को छुडाने के लिए साहरन पर पुलिस और पंजाब पुलिस टीम की तीत्रो थाना शेतर में बदमाशों से मुटबेड हो गई इस मुटबेड के दुरान टांग में गोली लखने पर एक बदमाश को पुलिस ने गिरफतार कर अफरत को छुडा लिया वही दोपैर में दो बदमाशों को साहरन पुल रेल्वे स्टेशन से और दो बदमाशों को एक दिन पूर पटियाला से गिरफतार किया गया था आपको बता दे कि पंजाब के पठ्याला निवासी बिल्डर संपून सिंका बदमाशों ने गत 28 फरवरी को पठ्याला से अफरन कर लिया था बदमाशों ने अफरित के परिजनों से एक करोड रुपे की फिरोती मांगी थी पंजाब पुलिस अफरित को तलाशने में लगी हुई थी जिस नंबर से बदमाशों ने कॉल करके परिजनों से फिरोती की रखम की मांग की थी उस नंबर को सर्विलांस पर लिया गया और अंबाला से टेपला गाउ निवासी सुभाश और बंटी उर्फ विकास को गिरफतार कर लिया गया इन दोनों बदमाशों ने अफरित संपूर सिंग को सहरनपूर में रखे जाने के बाद पुलिस को बताई इसके बाद पंजाब पुलिस के टीम ने सहरनपूर पहुचकर स्सपी दिनेश कुमार को मावले से अफगत कराया दोबहर में पुलिस टीम ने सयुक्त ओपरेशन के दौराद सहरनपूर रेलवे स्टेशन से गंगोहा थाना शेतर के गाओं हमजा गर निवासी इरशाद और नदीम को गिरफतार कर लिया नदीम और इर्शाद ने पुलिस को बताया कि अफरित संपून सिंग को गंगोहा शेत्र में रखा गया है साहनपूर एसोजी तीत्रो गंगोहा थाना पुलिस और सरविलांस टीम और पंजाब पुलिस की टीम ने रात करीब आठ पजे अफरित को बरामत करने के लिए गंगोहो शेत्र में डबिश थी लेकिन वहाँ की सूष्टा कलत मिली इसके बाद इत्रो थाना शेत्र में पुलिस के बदमाशों से मुटबेर हुई एक बदमाश को टांग में गोली लगे जिससे दबोश लिया गया लेकिन तीन बदमाश मोके से फरार हो गए ग्रफतार बदमाशों के नाम बालेस्चर और फिवाना को पुलिस टे जला स्पिताल भेज कर उपचार कराया पुलिस ने अफरित करोबारी संपूर्ण सिंग को आफरन करताओं के चुंगल से सकुषण छुडवा लिया अब कि अब कि अब कि अब कि अब करके बनाया था है आप सही है तो आप कुछ हो पूर्स का धन्या माधी है अब कर देश कुमार ने बताया कि बदमाशों ने अफरन करके संपूर्ण सिंग के परवार से एक करोड़ रूपी की फिरोती मागी थी गरफ़तार तीनों बदमाशों गंगवोई शेत्र के गाउं हमजाद करके रहने वाले हैं मुटबेड के दुरान फरार हुए तीनों बदमाशों का पता लगाया जा रहा है बहाल पुलिस ने बड़ी कारवाई को अंचाम दिया और अफरेत कारोबारी संपूर सिंग को सकुशल बरामत किया वहीं बदमाशों के भी गिरफतार कर लिया गया है